Hello everyone, this is Muskan Bharti. Today we will learn a very important topic, that one is what is the difference between simile and metaphor. आज हम लोग Simile और Metaphor के बीच का डिफरेंस जानेंगे। हमारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा सेंटेंस Simile कहलाएगा और कौन सा सेंटेंस Metaphor। तो आज हम लोग ये क्वेश्चन को डील करेंगे। पहले जानेंगे Simile क्या है। A simile is a figure of speech in which compares between two different things using as so like. Simile जो है वो एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें दो चीज़ों के बीच में कंपेयर किया जाता है, तुलना किया जाता है, एज सो लाइक का यूज़ किए। Like that Marsha is like a map, Marsha परियों की रानी की तरह है। तो यहाँ पर दो चीज़ों में कंपेयर किया गया, मार्शा और मैप। मार्शा किसकी तरह है? परियों की रानी की तरह। तो इन दोनों में कंपेयर किया गया, लाइक का यूज़ किए। तो हियर लाइक इज Simile. अगर इस सेंटेंस में हम लोग को चूज़ करने दिया जाएगा कि ये Simile है या Metaphor, तो यहाँ पे हम लोग का करेक्ट आंसर होगा Simile, क्योंकि यहाँ पे हम लोग लाइक का यूज़ किए हैं। You are as beautiful as Surabhi, यहाँ पे यू और सुरभि इन दोनों के बीच में कंपेयर किया गया है एज आ करके। एज यहाँ पर है, इसी वजह से इन दोनों का कंपेयर किया गया है। एज यहाँ पे Simile कहलाएगा। I am like a princess, मैं प्रिंसेस की तरह हूँ। तो यहाँ पे लाइक Simile कहलाएगा क्योंकि लाइक आकर इन दोनों के बीच में कंपेयर किया, इसी वजह से। किसी भी सेंटेंस में अगर एज, सो, लाइक आए तो वो सेंटेंस Simile कहलाता है। नेक्स्ट वन, अब हम लोग जानेंगे Metaphor. What is metaphor? A metaphor is a figure of speech, ये भी एक फिगर ऑफ स्पीच है in which compares between two different things without using as so like. इनके बीच में भी दो चीज़ों के बीच में अगर कंपेयर करते हैं तो वो Metaphor कहलाता है। लेकिन यहाँ पर एज सो लाइक का यूज़ किए बिना, उसमें था Simile का कहना था कि उसमें हम लोग यूज़ करेंगे एज सो लाइक को लेकर के, लेकिन इसमें है कि एज सो लाइक के बिना कोई भी सेंटेंस में अगर कंपेयर किया जाता है तो वो Metaphor कहलाता है। जैसे हम लोग देख लेते हैं, Marsha is a map, Marsha परियों की रानी है। यू आर ब्यूटीफुल, आप सुंदर हैं। I am a princess, मैं एक प्रिंसेस हूँ। तो यहाँ पर हम लोग एज सो लाइक के बिना यूज़ किए हम लोग दो बीचों के, दो चीज़ों के बीच में कंपेयर किए, that is metaphor. It is very important question. If you have any doubt you can ask me on comment box. Thanks for watching my video.